दोस्तों नमस्कार, और आप देख रहे हैं News Bucket और आप लोगों के साथ मैं कुलदीप। भारी भरकम के साथ वित्त मंत्री आज लगभग एक घंटे तीस मिनट के भाषण में क्या कुछ दिया। आपको बता दें कि जो आज बजट मिला है लोगों को काफ़ी निराश मिला है। लोग बहुत उम्मीद करते थे कि रोज़गार पे भी कुछ हमको बजट मिलेगा, टैक्स को लेकर उसमें छूट मिलेगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। सीधे तौर पे आपको बता दें कि सस्ता और महंगे की बात करें तो सस्ता कुछ चीज़ें हुई हैं, कुछ महंगे हुई हैं। हमारे साथ हैं aam aadmi party के प्रत्याशी आशीष जायसवाल जी। हम इनसे बात करेंगे कि जो आज जो बजट निकला है कितना अच्छा था, कितना ख़राब था। आज जो बजट आया है क्या कहेंगे?
देखिए, अगर इस बजट का इतना लंबा भाषण हुआ और उसमें गरीब शब्द केवल तीन बार बोला गया, ये सरकार के कमिटमेंट को दिखाता है कि ये बजट गरीबों के लिए नहीं बनाया गया, ये पूंजीपतियों के लिए बनाया गया बजट है। सारी जगह रोज़गार ख़त्म है। गरीबों के लिए गाँव में जो रोज़गार का सबसे बड़ा जो सरकारी कार्यक्रम चल रहा है मनरेगा, उसके बजट को घटा करके 25 परसेंट कम किया गया है। पिछले बार जो पुनरीक्षित बजट था उसमें लगभग अट्ठानवे हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे और इस बार तिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए किए गए हैं। उसमें लगभग 25 परसेंट बजट की कटौती है। जो आम ग्रामीण लोग हैं, जब कोरोना में सब जगह रोज़गार की कमी है तो मनरेगा एक सहारा है कि उन्हें महीने में कुछ दिन का रोज़गार मिल पाता है जिससे उनका जीवन यापन हो सके। तो ये गरीबों के लिए, जो ग्रामीण गरीब हैं, उनके लिए एक कुठाराघात है और ये बहुत ही गलत कदम है जो बजट में इस बार किया गया है। मैं बिल्कुल मांग करूंगा कि इस बजट को पुनरीक्षित करके कि मनरेगा के बजट को और बढ़ाना चाहिए। जहाँ तक बात है मध्यम वर्ग के लोगों को भी अगर आप देखें तो टैक्स स्लैब में कोई राहत नहीं दी गई है और ये कहा गया है कि आपको और इंतज़ार करना पड़ेगा। आज जब सबकी कमाई घटी हुई है तो सरकार डायरेक्ट टैक्स के रूप में स्लैब, जो टैक्स स्लैब है उसमें कुछ छूट देनी चाहिए थी और सब लोग इस बात के लिए पिछले तीन साल से चार साल से इंतज़ार कर रहे हैं कि सरकार जो डायरेक्ट टैक्स स्लैब है उसमें कमी करेगी, लेकिन हर बार कोई ना कोई नया झुंझुना पकड़ा दिया जाता है कि आप सिंगल पोर्टल पे आप अपना आईटीआर दाखिल कर सकते हैं, दो साल का आगे कर सकते हैं, दो साल का पीछे कर सकते हैं और ये करके बार बार लोगों को निराश किया जा रहा है। और जहाँ तक बात है रोज़गार की, बेहतर स्वास्थ्य की, बेहतर शिक्षा की, उस पर के बारे में भी इस बजट में कोई बातचीत नहीं की गई है। तो मेरे हिसाब से यह बजट भारत के जो सत्तर प्रतिशत आबादी है, जिनकी जो इस समय कोरोना जो कोरोना की महामारी है, उसमें जो मुश्किलें झेल रहे हैं, उनको बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक है। और ऐसा लगता है कि सरकार है तो भारत देश की, लेकिन ये अंग्रेजी में सोचना शुरू कर चुकी है और केवल पूंजीपतियों के लिए और क्रिप्टो करेंसी और डिजिटलाइजेशन पर ही सोच रही है। ज़मीन पर क्या काम होगा, लोगों के जीवन में कैसे सुधार होगा बजट पे, इस पे कोई बातचीत नहीं की गई है।
आशीष जी, 400 ट्रेन नहीं चलने की बात कही जा रही है। एनटीपीसी के में काफ़ी लड़के उग्र होकर इलाहाबाद, प्रयागराज में, बिहार में काफ़ी आप देखें कि उग्र थे लड़के अपने, जबकि बैक फुट पे रेलवे को आना पड़ा और सीधे तौर पर कहे कि हम इसकी जांच कराएंगे। अब बताइए, ये सामने है कि 400 जो ट्रेनें चलाएंगी और जिस तरीके से प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो कैसे करेंगे?
देखिए, रेलवे का प्राइवेटाइजेशन बिल्कुल ही गलत कदम है और नई ट्रेनें आप ज़रूर चला रहे हैं, लेकिन आप देखिए कितने सारे रेलवे स्टेशन प्राइवेट कंपनियों को बेचे जा रहे हैं। जो मूलभूत सुविधाएं बढ़ाने के नाम पर जो सरकारी संपत्तियां हैं, इनको प्राइवेट लोगों को किराए पर दिया जा रहा है। तो नई ट्रेनें इस समय कोरोना के समय में ज़्यादातर ट्रेनें रुकी हुई हैं, तो स्पेशल ट्रेनें ही चल रही हैं, सारी ट्रेनें अपने रेगुलर रूटीन पर नहीं चल रही हैं। तो उसमें और नई ट्रेनें बढ़ा करके उसके बजट को आवंटित करना, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए एक बेहतर कदम हो सकता है। लेकिन वर्तमान समय में जो मुद्दा है रेलवे का प्राइवेटाइजेशन, रेलवे में ज़्यादा रोज़गार का सृजन, उसको ये ध्यान में नहीं रखा गया है इस बजट में और इस पर सरकार को हमारे यहाँ जब कोई बच्चा ग्रेजुएशन पास करता है, इंटर पास करता है, तो वो तभी से फॉर्म भरने में लग जाता है कि उसे रोज़गार मिलेगा। ज़्यादातर सरकारी नौकरियाँ, चाहे आप बैंकिंग का सिस्टम देख लीजिए, चाहे रेलवे सिस्टम देख लीजिए, चाहे बाकी जो सर्विस सेक्टर है जिसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार नौकरियाँ देती हैं, उसमें लगातार नौकरियों के जो अवसर हैं वो कम किए जा रहे हैं। जो भर्तियां हैं वो रेगुलर भर्ती नहीं हो रही है, संविदा पर लोगों को भर्ती किया जा रहा है। तो ये छात्रों के लिए बहुत ही निराशाजनक माहौल है कि वो पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं और जब नई नियुक्तियाँ नहीं निकलेंगी, संविदा पर ही भर्तियाँ होंगी और जो नियुक्तियाँ निकलेंगी उसमें भी भ्रष्टाचार, लेट लतीफ़ी, फीताशाही, ये सारी चीज़ें हैं। तो एक बहुत ही निराशा का माहौल छात्रों के बीच में है और ये देश के भविष्य के लिए, देश के युवाओं के, छात्रों के भविष्य के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है।
किसानों के लिए भी जो चीज़ें होनी चाहिए थी वो नहीं हुआ है, तो किसानों को लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, किसानों के मुद्दे तो पिछले दो साल से चर्चा में है और एक साल तक इतना लंबा आंदोलन भी चला है और सरकार को फिर अपना कदम वापस खींच करके इस काले कानून को वापस भी लेना पड़ा। तो किसानों को जब उस समय आंदोलन वापस किया गया, बहुत सारे वायदे किए गए जो कि इसके लिए समितियाँ बनाने की बात हुई थी, उस पर कोई काम नहीं हो रहा है। तो सरकार किसानों को फिर से छलने का और धोखा देने का काम कर रही है और बजट में भी उनके लिए कोई खास उम्मीद नज़र नहीं आती है।
किस तरह की बजट होनी चाहिए थी आपके लिहाज से?
देखिए, बजट में नए रोजगार का सृजन, लोगों को महंगाई से मुक्ति देने की कोशिश और लोगों को खर्च करने के लिए ज़्यादा पैसा मिल सके, जैसे टैक्स स्लैब में आप कट कटौती करें और नए रोजगार का सृजन, यह एक चार बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जिस पे बजट का ज़्यादा से ज़्यादा भाग खर्च होना चाहिए। और अगर इस बातों का ध्यान रखा जाता तो एक बेहतर बजट होता।
तो aam aadmi party के प्रत्याशी आशीष जायसवाल जी थे और इन्होंने बताया कि बहुत चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए था, लेकिन सरकार बिल्कुल नहीं दी। लगातार ये रिपोर्ट बनारस से दे रहे थे। हमारे साथ बने रहिए News Bucket के साथ। हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें।